Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम preet tiwari है और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ five different different bun hairstyle, वो भी सिर्फ एक रबड़ बैंड की मदद से। बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही स्टाइलिश और बहुत ही आसान तरीके से आप बना लोगे। तो वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा। और ये भी सिर्फ एक ही रबड़ बैंड की मदद से बनाया हुआ है मैंने hairstyle. I hope कि आपको क्लियर ही दिख रहा हो। और कोई भी डाउट हो, कुछ भी ना समझ में आता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और सिलाई से रिलेटेड ऑल वीडियोज़ मेरे सिलाई वाले चैनल पे है, उस पर मैं सिलाई कोर्स से रिलेटेड ऑल वीडियोज़ अपलोड करते रहती हूँ। तो प्लीज़ उस चैनल पे भी जाइए, उस चैनल को भी सपोर्ट कीजिए ताकि मैं इसी तरीके की न्यू न्यू वीडियो की अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करते रहूँ। एंड उस चैनल को आप लोग के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो please guys please go to my second channel Preet Tiwari two सिलाई कोर्स preet tiwari, जिस पे आपको ऑल सिलाई से रिलेटेड वीडियो मिल जाएगी। Insta I D Preet Tiwari twenty four है, वहाँ पे मेरी funny reels videos and reels videos and makeup tutorials की वीडियोज़ मिल जाएंगी, तो वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सिर्फ एक रबड़ बैंड से फाइव डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की ब्यूटीफुल सी hairstyles, bun hairstyle. तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरीके की न्यू न्यू वीडियो की अपडेट आप लोगों से मिस ना हो आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए friends, first hair style start करते हैं। तो फर्स्ट hairstyle के लिए आपको सिंपली कॉम कर लेना है अपने बालों में एंड एक रबड़ बैंड लगा देना है इस तरीके से। तो इस तरीके से रबड़ बैंड लगा लेना है, जितना टाइटली आप लगा सको लगा लीजिएगा। उसके बाद बालों को सिंपली टू पार्ट्स में डिवाइड करना है एंड इस तरीके से ट्विस्ट करना है। और ट्विस्ट करके बहुत टाइटली नहीं, ऐसे लूजिंग ही ट्विस्ट करना है और you pins को लगा देना है। आप ध्यान से देखिएगा मैं you pin कैसे लगा रही हूँ। देखिए मेरा you pin जो लग रहा है वो रबड़ बैंड को रबड़ बैंड के पास से अच्छे से जा रहा है, जिससे कि हमारा you pin निकलेगा नहीं बाद में और अच्छे से आपका hairstyle बन जाएगा। ये देखिए, ये बहुत ही सिंपल सा, इजी सा और स्टाइलिश सा बन आपका बन के रेडी होगा। वो भी सिर्फ एक से दो मिनट में आप बना लोगे। ओनली अंडर वन मिनट सारे hairstyle हैं, बट एक दो hairstyle भी हैं जिसमें थोड़ा सा टाइम भी लगेगा, लेकिन बहुत स्टाइलिश लगेगा, तो आप ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। तो ये हमारा फर्स्ट hairstyle जो है वो बन के रेडी हो चुका है और इसका जो फाइनल लुक है वो कुछ इस तरीके का आएगा। तो I hope कि आपको पसंद आया हो। तो चलते हैं सेकेंड hairstyle की तरफ। तो सेकेंड hairstyle के लिए इस तरीके से मैंने बालों को पोनी टेल बनाया है। पोनी टेल बना के एक डोनेट बन पोनी टेल के ऊपर लगा के you pin से उसको सिक्योर कर दिया। उसके बाद सिंपली सारे हेयर को लेके इस तरीके से आप उसको कवर कर देना है डोनेट बन को। इससे आपका जो हेयर होगा, जुड़ा होगा, वो बहुत बड़ा दिखेगा और बहुत ही स्टाइलिश लगेगा और समझ में भी नहीं आएगा कि आपने डोनेट बन अंदर अंदर हाइड किया हुआ है। और ये बहुत ही ईजी है, पतले हल्के बालों के लिए बेस्ट है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा जिनके भी हेयर बहुत पतले हल्के हैं। तो इस तरीके से you pins को लगा लिया है और आपका सेकेंड बन भी यहाँ पे बन के रेडी हो गया। तो चलते हैं थर्ड bun hairstyle की तरफ। थर्ड तीसरे hairstyle में आपको इस तरीके से डोनेट बन पोनी टेल के ऊपर लगाना है एंड उसको you pin से सिक्योर कर देना है। उसके बाद से थोड़ा थोड़ा सा लेयर लेना है बालों का, उसको सिंपली ट्विस्ट करना है। आप चाहो तो इस तरीके से खींच सकते हो और चाहो तो नहीं भी खींचोगे तो भी बन जाएगा। अब इस तरीके से आपको डोनेट बन के राउंड से इस तरीके से लेयर को लपेटते हुए और सिंपली you pin से उसको अच्छे से सेट कर देना। फिर दूसरी साइड से लेयर लिया है मैंने और उसको भी हल्का हल्का सा ट्विस्ट करके और इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे और यहाँ से ट्विस्टिंग को ऊपर से ही फोल्ड कर दिया है एंड वहाँ पे you pin से डोनेट बन को हाइड करते हुए सिक्योर कर दिया है। अब सिंपली इस तरीके से सारे हेयर को ट्विस्ट करके फोल्ड कर करके ट्विस्टिंग को डोनेट बन को अच्छे से कवर करेंगे। बहुत ही प्यारा और बहुत ही स्टाइलिश लगने वाला है ये Bun hairstyle, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा गाइज। खुद से थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, लेकिन आप किसी की हेल्प के ज़रिए ये वीडियो उनको दिखा के आप आराम से ये hairstyle अपने बालों पे बनवा सकते हो और बहुत ईजी है। एक्स्ट्रा हेयर को मैंने डोनेट बन के जो जो होल होता है डोनेट बन का उसके अंदर इंसर्ट कर दिया है ताकि एक्स्ट्रा जो हेयर होते हैं वो हमारे hairstyle को ख़राब ना करें। अब दूसरी साइड से फिर से ट्विस्टिंग किया है बालों को एंड you pin से इसको सिक्योर करते जाएंगे इस तरीके से। देखिए कितना प्यारा अभी से लग रहा है, पूरा बनने के बाद से इसका जो फाइनल लुक होगा वो ज़बरदस्त होगा, बहुत कमाल का होगा। तो पूरा पूरा वीडियो देखते रहिए और भी दो hairstyle हैं इसके बाद भी, तो प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो एंड तक देख लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसका भी एक्स्ट्रा हेयर का हेयर था वो मैंने डोनेट बन के होल के अंदर इंसर्ट कर दिया है। अब इस तरीके से इस साइड से लेके जाएंगे ताकि हमारा जो यूपिन दिख रहा है वो ना दिखे। ओके, अब इसको भी इस तरीके से डोनेट बन के ऊपर डोनेट बन को हाइड करते हुए अच्छे से लगा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है यहाँ पे हमारा hairstyle. और यहाँ पे पूरे डोनेट बन को इसी तरीके से कवर कर दिया है और यहाँ पे थोड़ा सा डोनेट बन हमारा दिख रहा है तो उसको भी इस तरीके से हेयर का थोड़ा सा हेयर का सेक्शन लेके उसको ट्विस्ट करके इस तरीके से हाइड कर देंगे। देखिए कितना प्यारा सा हमारे यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है। अब अब दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा लेयर लेना है, उसको क्रॉस करते हुए ऊपर से लेके आएंगे और इस तरीके से you pin से इसको सिक्योर कर देंगे। अब जो एक्स्ट्रा एक और लेयर बचा है उसको दूसरी साइड से लेके जाएंगे और इस तरीके से ऊपर से लाके और सिक्योर कर। देखिए कितना प्यारा पार्टी बन बन के रेडी हो गया। आप इसको पार्टी में, शादी में भी ट्राई कर सकते हो, बहुत आसान है। I hope कि आपको पसंद आया हो। तो चलते हैं फोर्थ hairstyle की तरफ। कौन सा hairstyle सबसे अच्छा लगा वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आप मुझे। तो चलते हैं चौथे hairstyle की तरफ। चौथा hairstyle भी बहुत ही ईजी है। आपको सिंपली बालों को बालों को एक खजूरी चोटी जो होती है उस टाइप से बनाइए, जितना पतला आप बना सको। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मोटा मोटा ही बना दिया है। खजूरी चोटी एक बना लेनी है और पूरे हेयर को हेयर में नहीं बनानी है, थोड़ा सा जितने में आपका बन कंप्लीट हो जाए उतना बनाना है, इस तरीके से बनाना है। और नीचे में एक रबड़ बैंड लगा देना है। उसके बाद क्या करना है वो मैं दिखा रही हूँ वीडियो में, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। पांचों hairstyle कमाल के हैं, ज़बरदस्त है। पार्टी में, वेडिंग में आप बना सकते हो और बहुत ही आसानी से बना सकते हो। बहुत आसान आसान hairstyle हैं तो और बिल्कुल न्यू हैं, तो आप प्लीज़ शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को। अब इसको इस तरीके से थोड़ा सा खींचेंगे जिससे कि हमारी पोनीटेल थोड़ी सी लूज हो जाए और जो हम बन बना रहे हैं वो हमारा परफेक्ट लुक आ सके। अब इस तरीके से बनाया है, चारों तरफ से you pin से अच्छे से कवर कर देंगे जिससे कि हमारा बन जो है वो अच्छा दिखे।
अब नीचे का जो हेयर है उसको इस तरीके से नीचे की तरफ से ट्विस्ट करेंगे, घुमा के, एक्स्ट्रा हेयर को ऊपर की तरफ से ला के you pin से इसको सिक्योर कर देंगे और नीचे भी दो तीन you pins लगा देंगे जिससे कि हमारा बन जो है वो परफेक्टली बन का लुक आ जाए और बहुत अच्छा लगे। तो ये देखिए, ये भी बन आप पार्टी वगैरह में बना सकते हो, उसको थोड़े से फ्लावर एंड फ्लावर के साथ डेकोरेट कर सकते हो जिससे कि आपका जो बन है वो काफ़ी अच्छा और स्टाइलिश लगेगा। तो चलते हैं पांचवें और आखिरी hairstyle की तरफ। उसके लिए भी आपको बालों को टू पार्ट्स में डिवाइड करना है। सिंपली दो जो टू पार्ट्स डिवाइड करें, एक पार्ट में से फिर अगेन टू पार्ट्स में डिवाइड करना है, इस तरीके से ट्विस्ट कर लेना है और you pin से इसको सिक्योर करते जाना है। ये बहुत प्यारा लगेगा और ये भी काफ़ी स्टाइलिश है और बहुत आसान है। तो आपको सबसे अच्छा कौन सा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बार बार बोल रही हूँ, आप लोग कमेंट करते हो, मुझे पढ़ के अच्छा लगता है। आप लोगों को कौन सी hairstyle पसंद आई आप कमेंट करते हो तो। अब सिंपली जो दूसरा लेयर बचा हुआ था उसमें से भी टू पार्ट डिवाइड करेंगे एंड इसको फिर से थोड़ा सा लेयर छोड़ देंगे बीच के हेयर को कवर करने के लिए बाद में, और फिर थोड़ा सा सेक्शन लेके इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे दूसरी साइड से घुमाते हुए। इसको अगेन you pin से सिक्योर कर देंगे अच्छे से। अब बीच में देखिए, ध्यान से देखिए, आपको रबड़ दिख रहा होगा, उसी रबड़ को हाइड करने के लिए मैंने ये हेयर का थोड़ा सा लेयर छोड़ा हुआ था। इसको सिंपली थ्री पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और सिंपल सी चोटी बना लेंगे, जैसे हम लोग सिंपल चोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा खींचते जाएंगे जिससे कि हमारा बीच का जो गैप है वो अच्छे से हाइड हो पाए। तो इस तरीके से पूरी चोटी को गूँथ लेंगे और इसको सिंपली राउंड राउंड सा लपेट लेंगे इस तरीके से। थोड़ा थोड़ा खींचते जाना ताकि जो हमारा पतला सा चोटी है वो थोड़ा मोटा दिखे और इस तरीके से हमारे जो हमारा सेंटर का होल था उसको अच्छे से कवर कर पाए और जो hairstyle का लुक है वो काफ़ी अच्छा और डिफरेंट दिखेगा और बहुत अच्छा सा दिखेगा। इसमें आप रोज़ जो you pins आते हैं रोज़ फ्लावर वाले वो ज़रूर लगाइएगा, उससे आपका जो बन है वो बहुत काफ़ी अच्छा दिखेगा। तो हमारा पांचवा hairstyle भी कंप्लीट हो गया है। I hope कि आपको सारे hairstyle पसंद आए हों। इसका फाइनल लुक कुछ इस तरीके का आया है। और मैं सोच रही हूँ एक और डोनेट बन डमी लेने के लिए जिसका हेयर गोल्डन कलर का हो। गोल्डन कलर पे हमारे जो hairstyle होते हैं वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिखते हैं। तो कैसी लगी आप लोग को ये सारी hairstyle? I hope कि पसंद आई हो। और कौन सी hairstyle सबसे ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मुझे इंस्टाग्राम पे आप डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हो, insta I D Preet tiwari twenty four है, तो प्लीज़ जाइएगा, सेकंड चैनल पे भी जाइएगा और hairstyle को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो गाइज़ आप लोग हमेशा कमेंट करते रहते हो मैम पतले हल्के बालों के लिए बताइए, तो मैं जितने भी hairstyle बताती हूँ कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा ये पतले हल्के बालों पे बन जाए। तो आज की भी जो hairstyle है वो भी पतले हल्के बस थोड़े से लंबे बाल हैं, तो आप बना सकते हो सारे hairstyle पतले हल्के बालों पे भी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching, love you all, take care, bye bye.